नमस्कार, मैं हूं वैष्णवी कुमारी और आप सब देख रहे हैं ACC NEWS TODAY. आप सबको हमारी ओर से गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। 26 जनवरी को देश भर में बहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है। गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। इसी दिन साल 1950 को भारत सरकार अधिनियम एक्ट को हटाकर भारत का संविधान लागू किया गया था। आपको जानकर हैरानी होगी कि 26 जनवरी को मनाए जाने वाले गणतंत्र दिवस को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता था। भारत को आज़ादी भले ही 15 अगस्त 1947 को मिली, लेकिन 26 जनवरी 1950 को भारत गण संविधान 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में पूरी तरह तैयार हो चुका था, लेकिन दो महीने इंतजार करने के बाद इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया था। संविधान लागू करने के लिए 26 जनवरी की तारीख को इसलिए चुना गया क्योंकि साल 1930 में 26 जनवरी को देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ स्वराज का ऐलान किया था। गणतंत्र राष्ट्र के बारे में 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रात में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर सत्र में विचार किया गया था, जिसके लिए एक बैठक आयोजित की गई थी। यह बैठक पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में आयोजित की गई थी। इसी बैठक में हिस्सा लेने वाले लोगों ने पहले 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की शपथ ली थी, जिससे कि ब्रिटिश राज से पूर्ण स्वतंत्रता को सपने को साकार किया जा सके। इसके बाद लाहौर सत्र में नागरिक अवज्ञा आंदोलन की रूपरेखा तैयार हुई और यह फैसला लिया गया कि 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज दिवस के रूप में मनाया जाएगा। वहां इस दिन देश का झंडा फहराया गया था और 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने की शपथ ली गई थी। जहां भारत देश अंग्रेजों की गुलामी से 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हो गया था, लेकिन अब 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान अस्तित्व में आया था। तब भारत ने अपनी ताकत का एहसास हुआ। देश का संविधान 2 साल 11 महीने और 17 दिन में बनकर तैयार किया गया था। ये कहना गलत नहीं होगा कि सही मायने में भारत को आज़ादी 26 जनवरी को ही मिली थी, जिसके बाद देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 26 जनवरी को देश में गणतंत्र दिवस मनाने की घोषणा की थी।